मेरा नाम mahipal dhanda है, मैं पानीपत से हूँ। पानीपत में पानीपत ग्रामीण विधानसभा है, वहाँ से विधायक हूँ। काफ़ी लंबे समय से मेरा आना जाना लगा रहता था और मुझे बहुत अच्छा भी लगता था, मगर पिछले दस साल से मैं यहाँ पर आना चाह रहा था सेंटर पे, मगर मैं आ नहीं पा रहा था। अचानक प्रोग्राम बना के एक दो दिन मेरे पास है तो मैं आऊँ, तो मैं यहाँ पे आया। आते बहुत अद्भुत चीज़ मुझे यहाँ देखने के लिए मिली। हो सकता है कि बहुत सारे संगठनों में काम करते करते बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी जानकारियाँ वो ऑलरेडी थी, मगर यहाँ पर जो चीज़ देखी उसका कोई मुकाबला नहीं। इसलिए और भी बहुत सारे ऐसे संगठन जो काम कर रहे होंगे उनके लिए भी यहाँ सीखने के लिए बहुत कुछ है। उदाहरण के तौर पे मैं भोजनालय में गया। जब भोजनालय में गया तो वहाँ पे कोई शोर शराबा नहीं, एक धुन चल रही है, एक सॉन्ग बज रहा है, लोग सब्जी काट रहे हैं। एक धुन बज रही है, सॉन्ग चल रहा है, दूध वाला अपना काम कर रहा है। एक सॉन्ग चल रहा है, रोटी पकाने वाला फटाफट करके रोटी पका रहा है, परोसने वाले परोस रहे हैं। किसी को पता ही नहीं लग रहा कि ये हो कैसे रहा है। और इतनी सेवा भाव अद्भुत है, अद्भुत। इसलिए देश में ऐसे और भी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन अगर काम कर रहे हैं, उनको भी यहाँ आके एक बार मैनेजमेंट को ज़रूर सीखना चाहिए कि मैनेजमेंट होता कैसे है। बिना किसी शोरगुल के हजारों हजारों लोग कैंपस में घूम रहे हैं, कोई आदमी आपको अपर्सन नज़र नहीं आया। मैं यहाँ पे घूम रहा हूँ, सबके चेहरे पे स्माइल है, सब खुश है, किसी के चेहरे पे दुख दर्द ये झलक ही नहीं रहा है। और अद्भुत बात मुझे यहाँ पे ये लगी कि जब हम लोग मेडिटेशन हॉल के अंदर गए और वहाँ पे जो मेडिटेशन किया, वो जो अनुभव है उस अनुभव को शेयर नहीं कर सकते। उस अनुभव को बताने के लिए मेरे पास कोई शब्द भी नहीं है। बहुत अच्छा लगा, इतना आनंद आया, इतना आनंद आया कि मैं आज ये मन से कह सकता हूँ कि मैं बहुत पछता रहा हूँ कि मुझे दस साल पहले आना चाहिए था, मैं दस साल लेट हो गया। मगर बोलते ना कि देर आए दुरुस्त आए, अभी आए और बार-बार कैसे आए इसका प्लान हमारे दिमाग में भी चल रहा है। हम लोग दुनिया भर में और दुनिया भर में बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन, ऐसे संगठन हैं जो अध्यात्म की दिशा में लगातार लगे हुए हैं, प्रयास कर रहे हैं।
मगर वहाँ में और यहाँ में एक बेसिक अंतर मुझे ये देखने को मिला है कि वे हम लोग गांव से संबंध रखते हैं या शहर में भी आ गए हैं, हम लोग कहीं बाबा लोग मिल गए, कहीं दूसरे कथावाचक मिल गए, वो एक चीज़ को, एक विषय को भले ही एक लाइन में बोल के बड़ी बात कह देते हो, मगर उस सब्जेक्ट को अक्सर से दिमाग में बिठाना, उसको परमात्मा के साथ जोड़ना, जोड़ के लोगों के दिल में उतर जाना, ऐसी आध्यात्मिक शक्ति और ऐसा आध्यात्मिक वचन वो हम लोगों को यहाँ सुनने और देखने को मिला है। यहाँ पर वो काम तो कहीं मुझे नज़र नहीं आया कि अगर हम लोग किसी बाबा के पास जाएं और बाबा बोले कि चिलम भरो, यहाँ तो कोई चिलम भी नहीं भरवाता। यहाँ पे आ, कोई कहे पैर दबाओ, ऐसे कोई पैर भी नहीं दबाने वाला मिलता। यहाँ पे कोई आ, एक दूसरे की कोई टांग खिंचाई करनी है, ऐसे लोग लगे रहते हैं, ऐसा भी मुझे कहीं पर कोई नज़र नहीं आया। या एक अद्भुत वातावरण है और इस अद्भुत वातावरण को यहीं आके हम लोग फील कर सकते हैं। मैं तो ये जो भी कोई आपके दिल की बात के माध्यम से मुझे सुन रहे होंगे, तो मैं तो उन सब भाई और बहनों को एक निवेदन करूंगा कि एक बार आए ज़रूर। अगर एक बार आप आएंगे तो एक अलग ही दिल में एक उमंग, एक अलग प्रकार का आपको एटमॉस्फेयर, एक अलग प्रकार की आपको फीलिंग्स यहाँ पर मिलेगी। अगर आप इसको यहाँ से अच्छे से दिल में समेट के लेके जाएंगे तो ये एक ऊर्जा के रूप में काम करेगी और ये ऊर्जा हमारी दिनचर्या को चेंज करने वाली है, उसको बदलने वाली है। मैं यहाँ पर बड़े मस्ती के साथ रह रहा हूँ, बड़े आ, मुझे पता ही नहीं है कि मैं आ, किसी प्रकार की कोई टेंशन मेरे नज़दीक नहीं, किसी प्रकार का कोई बोझ मेरे सर पर नहीं है, कोई मुझे ऐसा लग नहीं रहा, ऐसा लग रहा जैसे मैं एक अलग सी ज़िंदगी जी रहा हूँ, एक खुशनुमा ज़िंदगी। और ये अगर मुझे हर रोज़ मिल जाए तो बहुत एक अल्टीमेट काम होगा, अल्टीमेट। और मैं प्रयास करूँगा कि मैं अपनी लाइफ को बहुत मस्ती के साथ जीऊँ, अच्छी जीऊँ और बेहतर जी सकूँ। उसके लिए आ, मुझे अब कॉन्टीन्यूटी बना के अपनी रखनी पड़ेगी। और जैसा यहाँ पर कल भी मैं एक दीदी से मिला, उन्होंने मुझे ध्यान कराया, वो कमेंट्री कर रहे थे और मैं उसी से ध्यान लगा रहा था। बाकी जगह अगर किसी को बोला कि भाई आप लोग ध्यान लगवाइए, तो उनके बस की मुझे आज तक जितने लोग मिले हैं उसमें मुझे नहीं लगा कि भाई कोई वो इस विधि से आपका ध्यान वहाँ तक ले जा सकते हैं जहाँ तक पहुँचने के लिए लोग बहुत लंबा रास्ता तय करना पड़ता है। बहुत शॉर्ट में ही उन लोगों ने सब दिल के तार, दिमाग के तार, आत्मा और परमात्मा से मिलन का ऐसा सरल रास्ता बताया। मैं उसके लिए आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई देता हूं कि आपने हम लोगों का मार्गदर्शन किया। मैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी के यहाँ पहुँचने पर अपने आप को बहुत गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ।